बिस्मिन लाहिर रह्मान रहीम असलाम उलाइकूम स्वाद इस क्रियेशन में खुश्यामदेद जी तो जनाब आज हम आपको बनाना सिखाएंगे दो तरह की सॉस और सैंड़िच थाउजन आइलेंड सॉस के लिए दो चमच चॉप्ट प्यास चुथाई चमच हरी मर्च और एक चमच शिम्लमिर्च लेंगे इसमें हम दो खानाखाने के चमच मियूणीज और keepsाध केचप डालेंगे और आदा चाही का हमच स्वइद मर्च और एक चुटकी नमक डालके इसको होब अच्छे से मिख्स कर लेंगे स्विख्रल बिल्कुल बेहतरीन टेक्श्चर और अच्छा टेस्ट मुझे हासिल हो गया था. अब आपको बाजार से थाउजन आईलेन लाने की जरूरत नहीं है. ये सॉस बहुत असानी के साथ आप घर में बना सकते हैं बाजार की सॉस से ज्यादा ही टेस्टी होगी, कम नहीं होगी इंशाला अब हम आपको दूसरी सॉस बनाना सिखाएंगे. इस सॉस का नाम है टेक्स मैक्स सॉस इसके लिए दो चमच प्याज, दो चमच शिमला मर्च और कुछ मिक्तार में हरी मर्च लेंगे और छे चमच कैचप या चिली कैचप ले ली जगा, चिली सॉस जो होती है और इसको खूब अच्छी तरह से मिक्स कर लीजेगा, देखें असान त्रीन इंग्रीडियंट्स के साथ बहुत अच्छी मज़ेदार डिफरेंट फ्लेवर की हमने दो सॉसेज असानी से घर में त्यार कर ली हैं. अब हम सैंड्वीच असेंबल करेंगे, चिकन तिका की रेसिपी मैं आपको पहले भी सिखा चुकी हूँ, उसी रेसिपी से हमने चिकन मेरिनेट करके और इसको कुक करके त्यार कर लिया है, अब हम अपना पैन ग्रीस करके धीमी आंच पे स्लाइसेस को सेख लेंगे, दोनो आप चाहें तो तीन लेयर भी कर सकते हैं, मैंने दो लेयर के साथ सेंड्विच बनाया है, एक स्लाइस के ओपर मैंने टैक्स मैक्स सॉस लगाई है, बहुत ज़्यादा भर-भर के सॉस नहीं लगाएंगे, क्योंकि बाद में हम थाउजंड आइलेंड सॉस जो है, वो थोड मुनासब सी, स्प्रेड कर देंगे, हम स्लाइस के ओपर, आप चाहें तो आइसबर्ग लेटर्स या कोई भी और स्लाइद रखना चाहें, तो जरूर रखें, कीरे के स्लाइस, या टमाटर के स्लाइस, प्याज के स्लाइस, मैंने ऐसा नहीं किया है, क्योंकि मेरी फैमिली मे सेंड्विश में ज्यादा स्लाइद पसंद नहीं की जाती, इसलिए मैंने सॉस के साथ चिकन तिक्का सेट कर दिया है, आप जाहें तो चिकन ज्यादा इस्तमाल कर सकते हैं, अब इस चिकन तिक्का के ओपर, थाउजन आईलेंड सॉस पोर कर दें, और इसके उपर गर्मा गरम गोल्डन ब्रेट स्लाइस रखके हलका सा प्रेस कर दें, जब भी आप हाथों से कुकिंग का काम करें, तो या तो गलव्स यूज करें, या फिर हाथ इतने साफ सुत्रे हों, कि आपका खाना सेहत बख्ष रहे, ना खुनकटे वे हों, हाथ धु क्योंकि खाने का लुट भी तब ज्यादा निकल के आता है, जब हाथों से काम किया गया हो, हार काम चमच से नहीं किया जा सकता, ने जी हमारे गर्मा गरम सैंड्विच ट्यार हैं, आप इसको कोई भी शेप दे सकते हैं, इसके उपर एक और लेयर लगा के एक और स्लाइस रखे इसको डबल डेकर कर सकते हैं, अभी मैं एक और तरीके से सेंड्विच को असेंबल करने का तरीका बताने वाली हूँ, पहले वाले तरीके से ही हमने एक स्लाइस लिया है, उसके उपर थाउजंड आइलेंड सॉस लगाई है, उसके चिकन तिक्का रखा है, उपर टेक अवन में रखके थोड़ा से एक लें, थोड़ा सा चीज जो है, वो मेल्ट हो जाएगा, उपर दूसरा स्लाइस रखें, और आपके सैंड्विच में वेरियेशन आ गई है, चीज के साथ, आप अपने सैंड्विच को या बर्गर को जितना है भी करना चाहें, ये आप पे ह मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सबस्क्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कुमेंट्स जरूर कीजिए, इसके साथ मुझे इजाज़त दीजिए, अपना खूब ख्याल रखिए, सिहत बख्ष खाईए, सिहत मन्द रहें, अल्ला हाफिज